आज के इस वीडियो में हम January Month के बारे में बात करने वाले हैं कि इस January Month में हम सभी को क्या-क्या Good News मिल सकती है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी लोगों के कॉल्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं कि सूरज जी आपको क्या लगता है इस January Month में क्या-क्या Good News मिल सकती है। तो आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स, लास्ट वेबिनार में आज सर ने अपडेट भी दिया है कि everything that was pending from 2023 is just about resolved and will get announced, not in a month but every day is going to count. मतलब 2023 से जो कुछ भी पेंडिंग था वह लगभग रिजॉल्व हो गया है एंड इसकी अनाउंसमेंट भी की जाएगी। मतलब इसके बारे में हम सभी को इन्फॉर्मेशन भी दिया जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि ये सब कुछ एक ही मंथ में हो जाए, बट इसके रिगार्डिंग एवरी डे को काउंट किया जाने वाला है। तो इन सभी चीज़ों के रिगार्डिंग हम सभी को इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, जिसके रिगार्डिंग हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो फर्स्ट Good News की अगर हम बात करें तो वो है फ्रेंड्स पेंडिंग Payouts. जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी जानते हैं कि पेंडिंग Payouts के रिगार्डिंग हम सभी को Good News मिल सकती है इस January Month में। आप सभी ये भी जानते हैं कि ऐसा की कोशिश थी कि दिसंबर 2023 में ही पेंडिंग पे आउट को रिलीज़ किया जाए, बट वो नहीं हो पाया। इसके बारे में हम सभी जानते हैं। साथ में ऐसा ने ये भी बताया था कि पेंडिंग Payouts के लिए यानी कि बल्क Payouts के लिए हम जनवरी में अच्छे से रेडी हैं। और ऐसा ने ये भी बताया था कि पे आउट रिलीज़ करने से पहले हम एडिट ऑप्शन प्रोवाइड करेंगे ताकि जो लोग वॉलेट एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं या फिर फंड को इंक्रीज़ करना चाहते हैं वो लोग ईजिली कर पाएंगे। तो पे आउट रिलीज़ होने से पहले ये ऑप्शन हमारे पास आने वाला है। तो मुझे यकीन है फ्रेंड्स कि एडिट ऑप्शन यानी कि विड्रॉल के रिगार्डिंग, पेंडिंग Payouts के रिगार्डिंग जो एडिट ऑप्शन है वो जल्द से जल्द हमारे इकोसिस्टम my wallet में दिखाई दे सकता है, जिसके जरिए हम अपने फंड को इंक्रीज़ भी कर पाएंगे और अगर हम वॉलेट एड्रेस को चेंज करना चाहें तो वो भी हम लोग कर पाएंगे। तो पे आउट रिलीज़ होने से पहले ये ऑप्शन दिया जाएगा। ये ऑप्शन देने के बाद हो सकता है 2 दिन का, 4 दिन का या फिर 1 वीक का टाइम दिया जाए ताकि हम लोग ईजिली एडिट कर पाए, चेंज कर पाए। उसके बाद बल्क में सभी पेंडिंग Payouts को रिलीज़ कर दिया जाए। तो इस मंथ में यानी कि January Month में पेंडिंग Payouts को लेकर, एडिट ऑप्शन को लेकर हम सभी को Good News मिल सकती है। इसलिए फ्रेंड्स इकोसिस्टम के साथ बने रहिए, इकोसिस्टम को आप लोग लगातार चेक करते रहिए। इसके अलावा अगर हम Ash Bomb की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि Ash Bomb भी पेंडिंग है, कमिंग सून में है, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। स्पेशल ये है फ्रेंड्स क्योंकि ये ऐश सर के नेम से जुड़ा हुआ है और अगर कोई चीज़ ऐश सर के नेम से जुड़ा हुआ है तो डेफिनेटली वो स्पेशल ही होगा। तो इस स्पेशल मोमेंट का हम सभी लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। तो अगर सब कुछ अकॉर्डिंग टू प्लान हुआ, सब कुछ ठीक ठाक रहा, अगर ऐश सर को लगता है कि इसके रिगार्डिंग हम सभी को बताना चाहिए तो इसके बारे में ऐश सर ज़रूर बताएंगे फ्रेंड्स। तो मुझे यकीन है, मुझे लगता है कि इस January Month में Ash Bomb के रिगार्डिंग भी हम सभी को Good News मिल सकती है फ्रेंड्स। इसके अलावा अगर हम Traffic डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो Traffic डिस्ट्रीब्यूशन की रिगार्डिंग भी हम सभी को इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि onpassive.com या फिर onpassive के सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू जो न्यू पर्सन इकोसिस्टम में रजिस्ट्रेशन करते हैं तो न्यू कस्टमर को हम पेड ओ कस्टमर के ऑर्गेनाइजेशन में ही एलोकेट किया जाएगा। तो इन सभी चीज़ों की रिगार्डिंग onpassive टीम लगातार काम कर रही है, सभी चीज़ों को देख रही है, चेक कर रही है, कार्ड्स पेमेंट को बेहतर किया जा रहा है, लिमिट्स को इंक्रीज किया जा रहा है ताकि सभी लोग आसानी से ओ कार्ड को या फिर अदर प्रोडक्ट को परचेज कर सके। तो इन सभी चीज़ों की रिगार्डिंग onpassive टीम लगातार काम कर रही है। तो जैसे ही चीज़ें बेहतर होंगी, ऐसा को लगेगा कि अब Traffic डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोसेस स्टार्ट करना चाहिए, तो ये प्रोसेस भी स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। लेकिन आपको ये भी पता होगा, ऐसा ने अपडेट दिया था कि Traffic डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोसेस स्टार्ट होने से पहले डेट भी ऐसा अनाउंस करेंगे कि किस दिन से Traffic डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। तो मुझे यकीन है फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि इस डेट के बारे में भी इस मंथ में हमें इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। मतलब Traffic डिस्ट्रीब्यूशन की रिगार्डिंग क्या डेट रहने वाला है, तो इस डेट के बारे में भी हम सभी को इस मंथ में Good News मिल सकती है फ्रेंड्स। कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन हम सभी को Traffic डिस्ट्रीब्यूशन की रिगार्डिंग मिल सकती है। इसके अलावा अगर हम ओ वेरीफाई की बात करें तो आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स कि ओ वेरीफाई का जो इंटीग्रेशन प्रोसेस है वो चल रहा है, इसके रिगार्डिंग काम किया जा रहा है। आप ये भी जानते हैं कि इस प्रोफाइल पेज को ब्लैंक किया गया है, उस एरिया में काम चल रहा है। इसका मतलब ओ वेरीफाई के रिगार्डिंग वहाँ पे काम चल रहा है, इंटीग्रेशन का जो प्रोसेस है वो सब कुछ हो रहा है। तो उम्मीद है, मुझे लगता है कि इस मंथ में ओ वेरीफाई के रिगार्डिंग भी कुछ Good News हम सभी को मिल सकती है, इकोसिस्टम में भी मिल सकती है या फिर एसर के द्वारा कुछ इन्फॉर्मेशन हम सभी को मिल सकती है। तो इसलिए इकोसिस्टम के साथ आप लोग बने रहिए फ्रेंड्स। हो सकता है कि इसके बारे में ऐसा ही कुछ बताएं, या फिर हो सकता है कि इकोसिस्टम में ही इसके बारे में कुछ अपडेट दिया जाए, या फिर ये भी हो सकता है कि इकोसिस्टम प्रोफाइल में ही ओ वेरीफाई के रिगार्डिंग कुछ ऑप्शन नजर आए। तो इसके रिगार्डिंग कुछ भी हो सकता है फ्रेंड, इसलिए हमें इकोसिस्टम के साथ बने रहना। मुझे यकीन है, मुझे लगता है फ्रेंड्स कि इस मंथ में ओ वेरीफाई के रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ Good News हम सभी को मिल सकती है। इसके अलावा अगर हम न्यू डेवलपमेंट्स की बात करें तो आप सभी जानते हैं इसके बारे में ऐसा ने अपडेट भी दिया था लास्ट वेबिनार में कि नेक्स्ट वीक से हम कुछ न्यू डेवलपमेंट्स भी देखना स्टार्ट करेंगे। तो नेक्स्ट वीक टुमारो यानी कि मंडे से स्टार्ट होने वाला है। तो मुझे यकीन है फ्रेंड्स कि नेक्स्ट वीक में हमें कुछ ना कुछ न्यू डेवलपमेंट्स जरूर दिखाई देंगे। हो सकता है ये न्यू डेवलपमेंट्स हमारे इकोसिस्टम की रिगार्डिंग हो, हो सकता है पेइंग सिस्टम की रिगार्डिंग हो, हो सकता है पे आउट सिस्टम की रिगार्डिंग हो, हो सकता है किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की रिगार्डिंग हो, या फिर हो सकता है किसी न्यू प्रोडक्ट या फिर सर्विस के रिगार्डिंग हो। कुछ भी हो सकता है फ्रेंड्स, क्योंकि न्यू डेवलपमेंट्स क्या होगा उसके रिगार्डिंग अभी हमारे पास कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, बट इसके रिगार्डिंग हम सभी को रियल टाइम पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसके अलावा अगर हम कार्ड्स पेमेंट की बात करें तो कार्ड्स पेमेंट को और अधिक बेहतर किया जा रहा है, लिमिट को इंक्रीज किया जा रहा है, सेल्स वॉल्यूम को इंक्रीज किया जा रहा है। और इसके रिगार्डिंग लास्ट पॉपअप में अपडेट भी दिया गया था कि सेल्स वॉल्यूम को ट्रिपल कर दिया गया है, इसलिए अब हमारे प्रोसेसर्स डेली अधिक पेमेंट्स करने के लिए अलाउ कर रहे हैं। तो कार्ड्स पेमेंट को काफ़ी ज़्यादा बेहतर किया जा रहा है ताकि सभी लोग यानी कि जो हमारे कस्टमर हैं इकोसिस्टम।
कस्टमर हैं, यूज़र हैं, वो सभी लोग आसानी से ओ अकाउंट को या फिर कमिंग डेज में जो हमारे अदर प्रोडक्ट्स आते हैं इकोसिस्टम मार्केट प्लेस में, उनको सभी लोग आसानी से परचेज़ कर सके, हमारा पेइंग सिस्टम अच्छे से काम करे। तो इसको काफ़ी ज़्यादा बेहतर किया जा रहा है, लिमिट को इंक्रीज़ किया जा रहा है फ्रेंड्स। इसके अलावा अगर हम अदर प्रोडक्ट्स की बात करें तो आप सभी जानते हैं अदर प्रोडक्ट्स की रिगार्डिंग ऑलरेडी हमारी onpassive टीम काम कर रही है, जैसे कि ओ ट्रैकर हो गया, ओ डेस्क हो गया, ओ वेरीफाई हो गया, ऑन जॉय हो गया, या फिर ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जिसके बारे में अभी हमें इन्फॉर्मेशन भी नहीं है फ्रेंड्स, अभी हम सभी को इन्फॉर्मेशन भी नहीं मिली है, ठीक है ना। तो बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जिसके रिगार्डिंग onpassive टीम काम कर रही है। तो जैसे चीज़ें बेहतर होंगी, जब ऐसा को लगेगा कि हाँ अदर प्रोडक्ट भी इकोसिस्टम मार्केट प्लेस में प्रोवाइड करना चाहिए, तो वो भी हमारे इकोसिस्टम मार्केट प्लेस में आ जाएंगे फ्रेंड्स। तो मुझे यकीन है फ्रेंड्स कि इस मंथ में हमें कुछ अदर प्रोडक्ट्स के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, Good News मिल सकती है। इसके अलावा लास्ट में अगर हम बोनसेस की बात करें तो हो सकता है इस मंथ में हमें बोनसेस के रिगार्डिंग भी इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। उन बोनसेस का क्या टर्म रहेगा, किस फॉर्म में रहेंगे, किसको मिलेगा, कैसे मिलेगा, क्या स्ट्रेटजी रहेगा, उसके बारे में अभी हमारे पास कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है फ्रेंड्स। बट अगर हम अपडेट की बात करें तो स्टार्टिंग में यानी कि सितंबर में ऐसा ने अपडेट दिया था कि एंड ऑफ साइकिल में सेकेंड पे आउट के रूप में कुछ जो कमीशंस रहेंगे वो चीज़ें हमारे इकोसिस्टम माई वॉलेट में ऑटोमेटिक आ जाएंगे, जिसको हम विड्रॉ कर पाएंगे। तो इस प्रकार की वो अपडेट थी, तो वो अभी तक नहीं हुई है, लेकिन आप सभी जानते हैं कि टाइम टू टाइम चीज़ें चेंज होती रहती हैं, अपडेट होती रहती हैं। तो बोनसेस की रिगार्डिंग क्या टर्म है, क्या प्रोसेस है, उसकी रिगार्डिंग अभी हमारे पास कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। किसको मिलेगा, कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा, जो भी होगा उसके बारे में हम सभी को रियल टाइम में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो हो सकता है कि इसके रिगार्डिंग भी हम सभी को कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाए ऐसा की तरफ से या फिर onpassive की तरफ से इकोसिस्टम में। तो हमें इकोसिस्टम के साथ बने रहना फ्रेंड्स, जो भी इन्फॉर्मेशन होगी हम सभी को रियल टाइम में प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके रिगार्डिंग मुझे आपसे बात करनी थी। उम्मीद है कि ये सभी पॉइंट्स आपको आसानी से समझ में आ गई होंगी एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव जरूर लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिएगा एंड चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।